हेलो स्टूडेंट, मैं GUDDU SIR आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट देखिए, आपके सामने आज ये देखिए ये वीडियो लेकर आया हूं जिसमें integration के वो क्वेश्चन है स्टूडेंट जो आपके परीक्षा में बार-बार पूछे जा रहे हैं और समझो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको बहुत अच्छे से आपको क्या करना है, समझना है। देखिए ये प्रश्न 2019 में भी पेपर में आया हुआ है। तो देखिए आज हम जो पढ़ाई आपको करवा रहे हैं वो इसी से बेस हम काम करा रहे हैं, ठीक है ना। इसमें क्या हो रहा है, जो बोर्ड में आए हुए प्रश्न है केवल उन्हीं को लगा रहे हैं कि नहीं, आप खुद भी देख रहे होंगे। तो अब यहाँ पर देखिए, जब जैसे कि आपको इस तरह प्रश्न मिल जाए तो आपको यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता है, आपको जो है इस पूरे को अंदर ले जाकर मल्टीप्लाई कर देना होता है। तो देखो कैसे आप करोगे मल्टीप्लाई, उसको भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। जब अंदर ले जाओगे वन में मल्टीप्लाई करोगे तो ई की पावर एक्स और यहाँ पर आ जाएगा सेक एक्स, और जब इसका जब टेन वाले में करोगे बेटा तो क्या आ जाएगा, ई की power x sec x into tan x, ये हो जाएगा। और देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपका क्या है, डी एक्स है। अब इस ब्रैकेट को हमको क्या कर देना चाहिए, ऑफ कर देना चाहिए। तो जैसे ही ऑफ कर देंगे ब्रैकेट को तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, आगे से ये integration लग जाएगा, जैसा कि आप लोगों को ये पता ही है, ठीक है, डी एक्स। और पीछे से देखिए ये आपका देखिए पीछे डी एक्स लग गया ना। इसी प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिएगा क्या होगा, यहाँ पर e की पावर x तो है ही है, यहाँ पर हो जाएगा sec x into tan x हो जाएगा डी एक्स। ये आपका हो गया। देखिए ब्रेक करने से ये फायदा हुआ, ठीक है, अलग अलग इसको कर लीजिएगा। अब स्टूडेंट एक फार्मूला हमने आपको बताया ही है फर्स्ट इंटू सेकंड का, अभी लिख दे रहा हूं, मिटा देंगे। तो देखिए फर्स्ट इंटू सेकंड का फार्मूला क्या होता है, पहले एक काम करिए, यहां पर देखिए सबसे इंपॉर्टेंट यही लिख देता हूं, फार्मूला लिख देता हूं पहले, ठीक है, कैसे आप लगाते हो, एक प्रकार का नियम ही समझो इसको। तो देखिए कहीं फर्स्ट फंक्शन लिखा हो और इंटू बेटा सेकंड फंक्शन लिखा हो तो देखिए आप क्या करते हो, आप ज़्यादा इस समय परेशान नहीं होते हो, आप लिख कहते हो कि सर फर्स्ट फंक्शन लिखेंगे, उसके बाद में हम सेकंड फंक्शन लिखेंगे, फिर माइनस, फिर देखिए integration लिखेंगे और करली ब्रैकेट के अंदर d upon d x first function into integration second function d x curly bracket बंद डी एक्स। ये सर फार्मूला अप्लाई कर देंगे, बिल्कुल यही फार्मूला आपको अप्लाई करना ही है, बात समझे कि नहीं समझे। तो अब यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए मैं इसको तो कुछ नहीं कर रहा हूँ, ये जैसा है वैसे इसको हमने लिख दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर e की पावर x और यहाँ पर लिखा है सेक एक्स डी एक्स लिखा है और प्लस इसमें लगाने चल रहा हूँ। तो देखो बेटा इसमें क्या कर रहा हूँ कि फर्स्ट फंक्शन इसको मान लेता हूँ और सेकेंड फंक्शन इसको मान लेता हूँ, ठीक। तो जहां पर फर्स्ट लिखा है वहां पर e की पावर x लिख दिया, integration लिखा integration सेकंड की जगह पे sec x into tan x लिख दिया, डी एक्स भी लिखा है तो लिख दिया, फिर माइनस लिखा है तो देखो मैंने माइनस लिख दिया, integration है तो integration लिख दिया, और यहाँ पर देखिए डी अपॉन डी एक्स लिखा तो वो भी लिख दिया हमने, और यहाँ फर्स्ट लिखा तो फर्स्ट की जगह ई की पावर एक्स लिख दिया, फिर लिखा है सेकंड तो सेकंड की जगह बेटा यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, सेकंड के आगे integration है ना चूंकि, तो लिख दिया इसको, यहाँ सेक एक्स और यहाँ टेन एक्स, और ये देखिए फिर उसके बाद करली ब्रैकेट बंद है ना इसमें, तो मैंने देखिए डी एक्स और करली ब्रैकेट बंद डी एक्स, ये जैसे लिखा था बिल्कुल वैसे ही हमने यहाँ पर लिख दिया है। अब स्टूडेंट चलिए इतना काम हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए बच्चा यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या, करेंगे कुछ नहीं। देखो यहाँ पर क्या लिखा है इसको पहले देखो, इक्वल टू integration ऑफ ई की power x sec x d x ये लिखा है। यहाँ पर देखो बच्चा क्या लिखा है, यहाँ लिखा ई की पावर एक्स लिखा है, और बेटा सेक एक्स टेन एक्स इसका integration जो होता है वो होता है सेक एक्स होता है। क्या होता है, सेक एक्स होता है। और यहाँ पर देखिए माइनस लिखा है तो माइनस लिख दिया, integration लगा तो integration लगा दिया, फिर ई की पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन कह रहा है लिखो, ठीक है, तो ई की पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन यही होगा। आप कह रहा है कि in sec x into tan x इसका integration कीजिए, तो integration जब इसका हम करेंगे तो बेटा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ये आपका हो जाएगा सेक एक्स हो जाएगा कि नहीं, और देखो इससे ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या बच गया आपका, ई की पावर एक्स और यहाँ बचा सेक एक्स, यहाँ पर लगा दोगे प्लस सी, और भैया यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो देखो इतना आसान है, बिल्कुल माइंड कहीं पर भी आप नहीं लगा रहे हो, बिना माइंड लगाए हुए आपका क्वेश्चन देखिए सॉल्व हो रहा है। देखिए ये प्रश्न बोर्ड का है, बोर्ड का प्रश्न आप अच्छे से लगा ले रहे हो। तो अगर वीडियो समझ में आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को like कर दें, Subscribe कर दें और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबाएं। चलिए आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं। और अब आइए जो है इस क्वेश्चन को देखते हैं। ठीक है स्टूडेंट, ये क्वेश्चन भी देखिए बोर्ड परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, ये क्वेश्चन जो है बोर्ड परीक्षा में 2019 में आया है, ठीक है, 2020 में भी आया है, ठीक है, 2000 जो है 22 में आया है। ठीक, तो ये क्वेश्चन भी इसी तरह इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन देखिए 2021 में आया है। ठीक है, तो इन क्वेश्चनों को स्टूडेंट क्या करना है हमको, इसको भी तैयार ही करना है। देखो हमारे पास जो छोटे वाले प्रश्न होते हैं इसी प्रकार के होते हैं। ठीक है, तो अभी से आप इसको सीखते रहिए। अब आप एक चीज यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये सीधा सीधा अगर हम इसका सोल्यूशन करने के लिए कहें आपसे तो आप क्या करोगे, आप सीधा सीधा पाई आई बराबर आप मानोगे और आप इसी को लिख दोगे वन, ये लोअर लिमिट है या अपर लिमिट है, यहाँ पर डी एक्स अपान क्या लिखा है, वन प्लस एक्स स्क्वायर लिखा है। और जैसा कि बच्चा आपको ये पता है कि अगर मैं इसका डिफ्रेंसिएशन कर दूं, ध्यान दीजिएगा, अगर मैं इसका क्या कर दूं, वो सॉरी integration कर दूं, तो आपको तो पता है कि one upon one plus x square का integration क्या होता है, टेन इनवर्स एक्स होता है भाई, और ये होता है ना। और यहाँ पर क्या करेंगे, अब हम लिमिट अप्लाई कर देंगे, तो लोअर वाला नीचे लिखा जाता है और अपर वाला लिमिट ऊपर लिखा जाता है। तो सबसे पहला काम क्या होता है बेटा कि अपर लिमिट एक्स की जगह रखते हैं। देखो ये रख दिया हमने, अपर लिमिट रख दिया ना, फिर माइनस लगाते हैं। अब एक्स की जगह लोअर लिमिट रखेंगे तो लोअर लिमिट वन हो गया। अब बेटा यहाँ पर ध्यान दीजिए, root three, tan inverse root three किसका मान है, तो साठ का मान है। कितना मान है, किसका है, सिक्सटी डिग्री का। तो भैया ये इसको आप क्या लिख सकते हो, सिक्सटी डिग्री। सिक्सटी डिग्री का मतलब पाई बाई थ्री लिखोगे, थ्री सिक्स एटीन, ठीक। और ये किसकी वैल्यू है, देखो ये फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है। किसकी होती है बताओ जल्दी से, फोर्टी फाइव, टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू है, ठीक। अब स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब हम लोग करेंगे क्या, इसको इसको सॉल्व कर लीजिए। तो इसका मल्टीप्लाई जब इसमें होगा तो हो जाएगा ये फोर पाई, और थ्री का इसमें होगा तो माइनस का थ्री पाई हो जाएगा, और नीचे नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो थ्री फोर जा ट्वेल्व हो गया। अब यहाँ पर देखिए क्या है ये, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो स्टूडेंट पाई बचेगा और अपान में ट्वेल्व हो गया। तो स्टूडेंट ये आंसर आ गया। देखिए स्टूडेंट इसमें सी नहीं लगेगा क्योंकि ये definite integral है, और जहां पर ये लिमिट ना लगा रहे उसमें आप क्या लगाओगे, सी लगाओगे, कांस्टेंट अर्थात, ठीक है। इसके लिए मैंने वीडियो बना करके प्रीवियस जो है आ, में जो है जो हमने वीडियो बनाए हैं उसमें वहाँ पर उसको रखे हैं, प्लेलिस्ट में है, उसको जाकर आप देख लीजिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कैसे क्या होता है क्या नहीं होता है, सब बहुत अच्छे से वहाँ पर है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देखिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में हम सोचते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन चलो लगाया जाए। तो ये देखिए आपका definite integral था और ये indefinite integral है क्योंकि इसमें लिम, मतलब लिमिट नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए स्टूडेंट हम लोग इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, लगाने का तरीका यहाँ पर देखते हैं क्या है। जैसे यहाँ पर देखिए स्टूडेंट इसको हम क्या लिख सकते हैं, जैसे कुछ लोग को डायरेक्ट फार्मूला याद रहता है तो डायरेक्ट फार्मूला लिख देते हैं, लेकिन मान लीजिए लगाने के लिए आ जाए तो डायरेक्ट फार्मूला थोड़ी ना लिखना चाहिए, वहां तो लगाना चाहिए ना। तो देखिए A square minus B square, भाई चूंकि एक फार्मूला होता है A square minus B square बराबर एक ब्रैकेट में क्या होता है ऐड होता है और एक ब्रैकेट में क्या होता है सब्ट्रैक्ट हो जाता है, यही तो होता है। वही सिस्टम यहाँ पर भी हम लगाने चल रहे हैं। तो एक बार हम इसको ऐड कर लेंगे एक ब्रैकेट में, एक ब्रैकेट में इसको हम सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर dx हो गया। अब एक मैं आपको थोड़ा सा टेक्निक बताने चल रहा हूं। देखिए जो चीज नीचे लिखा है वही चीज हमको ऊपर बनाना रहता है, जो चीज नीचे लिखा है वही चीज ऊपर बनाना रहता है ताकि नीचे वाला ऊपर वाले से कैंसिल हो सके। कैसे देखिए आप समझिएगा। जैसे कि यहां पर क्या लिखा है ध्यान दीजिए, जैसे यहां पर मैं लिख दूं, क्या लिख दूं ध्यान दीजिएगा, लिख दूं कि जैसे यही वाला, ये वाला पार्ट पहले लिख दे रहा हूं। जैसे मान लीजिए x माइनस ए और माइनस क्या लिख दूं, x प्लस ए लिख दूं। अच्छा स्टूडेंट, ये लिखने से क्या फायदा होगा? अगर ये लिख दूं तो देखिए भी क्या होगा। अगर मैं ब्रैकेट को आप करूं, देखो तो x minus a minus x minus a cancel हो गया, तो माइनस टू ए मतलब आ गया। तो इसका मतलब है कि यहां पर अगर हम प्लस कर दें और यहां पर माइनस कर दें तब देखिए क्या होगा। तब यहां पर करेंगे तो ये माइनस होगा, ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा कि नहीं, ये तो प्लस था ही, तो यहाँ टू ए हो गया। अर्थात क्या हुआ, ध्यान दीजिएगा, अर्थात हमने ये वैल्यू जो देख रहे हैं ऊपर वो टू ए है, तो मैंने ऊपर टू ए से, इसका मतलब है कि हमको टू ए से मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये हम दिखा रहे हैं आपको, तो यहाँ पर टू ए से डिवाइड कर दिया, टू ए से मल्टीप्लाई कर दिया ऊपर। तो अब इसे देखिए फायदा क्या होगा आपको, इसी टू ए में देखिए हम ध्यान दिमाग लगाते हैं आपको, ठीक है, ये लिखा ना इसमें। अब देखिए स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, टू ए से हमने डिवाइड किया ना और टू ए से मल्टीप्लाई किया। अब एक ए को हमने क्या लिख दिया, एक्स प्लस ए लिख दिया, और एक ए को हम क्या कर दिए, एक्स माइनस ए में से लिख दिया, लिख दिया नहीं लिख दिया। तो देखिए टू ए ही बचेगा। जब इस ब्रैकेट को तोड़ेंगे तो माइनस एक्स प्लस एक्स से कैंसिल हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस ए और प्लस ए टू ए बन गया ऊपर कि नहीं। तो इस प्रकार से ये सॉल्व भी होगा। अगर आप इसको सॉल्व करना चाहें तो इसे भी कर सकते थे, ठीक। अब देखो कितना बढ़िया लग रहा होगा आपको, मजा भी आ रहा होगा इसमें, ठीक है। अब यहां पर देखिए वन अपान टू ये तो है ही है। अब इसको मैं क्या करूंगा, ब्रेक कर दूंगा। देखो हम जो करना चाह रहे थे, x प्लस ए इसके upon total x plus a और x माइनस ए लिख सकते हैं ना इसमें, और माइनस जैसे x माइनस ए लिखा है तो इसमें भी क्या लिख सकते हैं बताओ, x प्लस ए और यहाँ पर x माइनस ए, ठीक, ऐसे लिखा ना ये वाला, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इससे ये कैंसिल हो गया, देखो कैंसिल हो गया ना ये, ठीक। आप देखिए ब्रैकेट को आप कर दीजिए यहाँ पर वन अपान टू एक तो बाहर लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब इसको ले जाओ अंदर, तो integration of one upon x minus a, और यहां पर देखिए क्या आएगा, डी एक्स लिख दिया, minus integration one upon x plus a d x हो गया, ठीक है स्टूडेंट। आप देखिए आप क्या करोगे, वन अपान टू ये तो है ही है। देखो ये फार्मूला किसका है, यह लॉग एक्स माइनस ए का फार्मूला है कि नहीं। ये फार्मूला किसका है बताओ बेटा, लॉग एक्स प्लस ए का फार्मूला है, है कि नहीं, और यहाँ प्लस सी तो है ही है। अब देखिए माइनस में है तो इसको हम बटे में लिख सकते हैं ना बेटा, तो इधर लिख दे रहा हूं, इतने में आ जाएगा, ठीक। तो देखिए इसको मैं क्या लिख सकता हूं, वन अपॉन टू ए और लॉग क्या लिखेंगे, लॉग इतना बटे इतना लिख सकता हूं ना, तो यक्स माइनस ए बटे एक्स प्लस ए लिख सकता हूँ और टोटल पे मॉड लगा दें प्लस सी। तो स्टूडेंट ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। लोग ज़्यादातर याद कर रहे थे कि इसके बराबर ये होता है, वो तो होता ही है, लेकिन अगर आपको कोई कहे प्रूव करके दिखाइए तो आप इस तरीके से प्रूव करके दिखा भी सकते हो। और ये समझिए, ये आपका आ, समझ लीजिए कि एक नंबर का जैसे दो नंबर का प्रश्न आपके सामने आ जाए तो कैसे करोगे, तब तो आपको लगाना पड़ेगा ना वहाँ पर, तो इसीलिए यहाँ पर हमने लगा के दिखा दिया आपको, ठीक है। और अगर ये वीडियो अच्छे समझ में आ गया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। व्हाट्सएप पे जितने ग्रुप आपके पास है उसमें ज़रूर भेजें। आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ, यही कामना करता हूँ। और देखिए हमने जो है 2020 के जो छोटे-छोटे प्रश्न थे वो प्रीवियस वीडियो में लगा के भेज भी दिया है, ठीक है, तो उसको ज़रूर आप देखिएगा और प्लेलिस्ट में है वो, ठीक है। और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि ये हमारे पास तीन क्वेश्चन और यहाँ पर हमने लेके आए हुए हैं, ये भी देखिए किस प्रकार से सॉल्व होगा। तो स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये 2023 में ए वाई सेट में पूछा गया था। अब यहाँ पर भी वही काम है, देखिए फर्स्ट फंक्शन की जगह ये लिखा है और सेकंड फंक्शन की जगह ई के पावर एक्स लिखा है, और integration आई बराबर हमको पता है, फार्मूला है ये, फार्मूला क्या है पता है भाई, फार्मूला ये पता है कि first function into second function, ये होता क्या है, first function integration of second function d x minus यहाँ पर क्या होता है d upon d x, first function integration of second function d x, ये बंद हो गया ब्रैकेट, ये हो गया, और प्लस सी। तो स्टूडेंट देखिए ये आप फार्मूला यहाँ पर लगाइए, आपका काम हो जाएगा। देखिए कैसे लगाओगे आप समझो, आई की जगह तो आई है ही है, ठीक है, integration लिखा है, फर्स्ट की जगह यहाँ पर एक्स लिखा है, सेकंड की जगह यहाँ पर ई की पावर एक्स लिखा है, डी एक्स लिखा है। अब फिर क्या लिखा है, फर्स्ट, फर्स्ट की जगह एक्स लिखा है और सेकंड की जगह ई की पावर एक्स लिखा है और डी एक्स की जगह डी एक्स है, माइनस integration की जगह integration है, first d upon d x, first first की जगह एक्स लिखा है, सेकंड की जगह ई की पावर एक्स लिखा है, डी एक्स और ये बंद, फिर डी एक्स हो गया। अब स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा क्या होगा, देखिए इक्वल की यहाँ से लिख रहा हूँ तो एक्स तो ही है, ई की पावर एक्स का integration करोगे तो यही हो जाएगा, ई की पावर एक्स ही रहता है ना, माइनस एक्स का डिफ्रेंशिएशन करोगे बेटा तो वन हो जाएगा, और इसका देखिए integration करोगे ई पावर तो यही रह जाएगा, और यहाँ डी एक्स ही है। अब स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक्स तो ही है, ई के पावर एक्स भी है। अब ई के पावर एक्स का भाई वन से कोई मतलब ही नहीं है, ई के पावर एक्स का जब integration होगा तो ई के पावर एक्स ही होता है क्योंकि ये फार्मूला ही है, और प्लस सी यहाँ पर हो गया और आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। देखिए कितने छोटे में हल हो रहा है, बहुत ज़्यादा इसमें माइंड नहीं लगाना पड़ रहा है कि लगाना पड़ रहा है बताओ, ठीक है। दूसरी चीज यहाँ पर देखिए स्टूडेंट ये लिखा है, तो देखिए एक फार्मूला हमको पता है two sine A into cos B, अगर शायद इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दें तो ये फार्मूला बन सकता है, लेकिन टू से कैसे करेंगे, देखिए अब सम-, समझो इसी जगह से हम क्वेश्चन हटा के इसी जगह से सोल्यूशन कर देते हैं। तो हम देखिए अगले स्टेप में क्या करेंगे, वन अपान टू से डिवाइड कर दिया और टू से यहाँ पर स्टूडेंट हमने क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, इसमें कर दिया नहीं कर दिया, देखो कर दिया।
ठीक, अब देखिए ये फार्मूला लगा दिया इसमें, तो फार्मूला क्या कहता है कि वन अपान टू तो पहले कोई दिक्कत नहीं है, फार्मूला ये कहता है कि पहले साइन लिखो, लिख दिया, फिर ए प्लस बी, ए की जगह पे ये है और स्टूडेंट बी की जगह पे ये है, तो ए प्लस बी अर्थात two x plus three x, और फिर लिखा है प्लस, लिख दिया प्लस, फिर क्या होगा sine A minus B, A की जगह टू एक्स और बी की जगह थ्री एक्स है, ब्रैकेट बंद हो गया, ब्रैकेट में कर दो इसको ना, ठीक है, और यहाँ पर डी एक्स लगा दीजिए। अब स्टूडेंट चलिए यहाँ तक तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक तो आपको आ ही रहा होगा ना। अब इसके बाद देखिए हम लोग क्या करेंगे इसमें, इसमें इसके बाद हम लोग करेंगे, देखिए वन अपान टू है ही है, और यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा साइन क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा साइन, साइन यहाँ पर हो गया फाइव एक्स, और यहाँ पर प्लस लिखा है, यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे स्टूडेंट क्या होगा, टू से थ्री सब्ट्रैक्ट होगा तो माइनस के एक्स हो जाएगा कि नहीं, और यहाँ पर आपका डी एक्स है। अब स्टूडेंट देखिए इसके बाद क्या होगा, यहाँ पर वन अपान टू लिखा है, कोई दिक्कत नहीं है, ब्रैकेट को हम चाहे पहले एक काम करो फिर पावर लिख लो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पर साइन फाइव एक्स है ना भाई, जोड़े थे ना दोनों को तो फाइव आया था, और यहाँ माइनस एंगल में तो अब क्या होता है, आपको फार्मूला पता है कि साइन माइनस एक्स बराबर माइनस साइन एक्स, तो माइनस आगे चलाता है कि नहीं, ये हो जाता है, ठीक, क्योंकि फार्मूला होता है ना, यहाँ लिख दिया क्या, साइन माइनस थीटा बराबर माइनस साइन थीटा, ये सूत्र होता है, ठीक बेटा। चूंकि तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब इस ब्रैकेट को आप कर दीजिए, जब ब्रेक, ब्रैकेट को आप करेंगे तो देखिए वन अपान टू तो बाहर रहने दीजिए, कोई बात नहीं, आगे से क्या लगाएंगे इसमें integration, ठीक है, और पीछे से क्या लगेगा डी एक्स। इसी प्रकार इसमें भी आगे से क्या लगेगा integration, और इसमें पीछे क्या लगेगा डी एक्स लग जाएगा, ठीक। आप देखिए स्टूडेंट यहाँ तक हो गया। अब इसके बाद वहाँ वन अपान टू लिखेंगे, साइन का integration क्या होता है कास होता है, वो भी माइनस में, तो माइनस आगे लगा दो, कास एंगल तो लिखने पड़ेगा, और जितना यक्स का कोफिशिएंट होता है, जैसे यक्स के कोफिशिएंट पाँच है तो बटन पाँच लिख दो, यक्स का कोफिशिएंट छः होता तो छः लिख देते, यक्स का कोफिशिएंट सेवन होता तो सेवन लिख देते, इस तरह कर देते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए फिर साइन का करेंगे, फिर से integration साइन एक्स का, तो माइनस कास एक्स होता तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा कास एक्स। अब इसमें अपान में नहीं लिखेंगे क्योंकि इसके अपान इसके इसका कोफिशिएंट वन है, वो अपान में वन लिखने का कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। और ये ब्रैकेट में है तो ब्रैकेट बिल्कुल यहाँ पर लगा दीजिए। यहाँ पर एक काम करिए कि जब हम कर रहे थे इसको तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई ही कर देते हैं, क्या दिक्कत है, ठीक है। आप इसमें जो है माइनस वन अपान टू है ना, इसमें जब ये आएगा तो ब्रैकेट टूटेगा तो यहाँ भी आ जाएगा वन अपान टू की नहीं, ये हो गया। बहुत ज़्यादा कर सकते तो और प्लस सी लिख दीजिएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बहुत ज़्यादा कर सकते हो वन अपान टू कॉमन ले लीजिएगा, ना लीजिए इतने लिख दीजिए, कोई इसमें समस्या थोड़ी ना है, ठीक है। तो ये आपका सोल्यूशन हो गया, यही आपका आंसर हो गया, ठीक है।
अगला प्रश्न यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगला जो प्रश्न है ये देख लीजिए। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, लेट करेंगे, ठीक है। और लेट क्या करेंगे, देखिए ध्यान ध्यान दीजिएगा, इतने को देखो, ध्यान दीजिएगा, इतने को मैं टी मान लूंगा, ठीक। और ये समझो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट भी है। तो यहाँ लेट किया tan इनवर्स एक्स क्यूब, इसको मैंने टी मान लिया। अब जब टी मान लिया तो इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं, तो डिफ्रेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू क्या करेंगे भाई, एक्स करेंगे। तो इसके सामने क्या लग जाएगा, डी अपान डी एक्स, और यहाँ पर टेन इनवर्स एक्स क्यूब हो गया, ठीक है। और इसके भी सामने क्या लग जाएगा student, d upon d x, यहाँ पर टी ही है। अब चलिए टेन का integration करते हैं। टेन का integration क्या होगा, टेन इनवर्स का one upon one plus x square. तो यहाँ एक्स स्क्वायर की जगह एक्स क्यूब है, तो एक्स क्यूब का जब स्क्वायर करोगे तो एक्स की पावर सिक्स हो जाएगा। अरे भाई क्यूब का देखिए, क्यूब का कभी स्क्वायर करो, एक्स क्यूब का स्क्वायर करोगे तो क्या आ जाएगा बताओ, थ्री टू जा सिक्स, एक्स की पावर सिक्स आ जाएगा कि नहीं, यही चीज़ समझा रहा हूँ। और फिर जब इसका करेंगे स्टूडेंट थ्री एक्स का, एक्स की पावर सॉरी थ्री का, तो थ्री आगे चलाएगा। अब किसका होगा डिफ्रेंशिएशन बताओ, अब तो एक्स क्यूब का होगा ना, ठीक है। यहाँ d t by d x तो ही है। अब स्टूडेंट देखिए क्या है, one upon one plus x की पावर सिक्स तो ही है। इसका जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे थ्री आगे आएगा और यहाँ टू बचेगा कि नहीं बचेगा, बचेगा ना इसमें, ठीक। और इधर देखिए स्टूडेंट क्या लिखा है, d t upon d x लिखा है। अब इसके बाद देखिए स्टूडेंट हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, डी एक्स को इधर लेके चले तो ऊपर बचा एक्स स्क्वायर और यहाँ पर बचा है वन प्लस एक्स की पावर सिक्स डी एक्स हो गया है, और थ्री को इधर लेके चले तो one upon three d t आ गया। अब स्टूडेंट देखिए हमारे में ये देखिए x square one plus x की पावर वन प्लस एक्स की पावर सिक्स डी एक्स, इतना काम इसमें मैच कर गया, मतलब इतनी की जगह पे जितने में गोला लगा है उसको छोड़ करके बाकी की जगह पे हम क्या लिखेंगे, one upon three d t, क्योंकि ये इसके इक्वल में है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट हम लोग करेंगे क्या, ध्यान दीजिएगा, हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं, हम लोग इसलिए आई इक्वल टू क्या लिखेंगे, देखिए integration लिख देंगे, और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर इसकी जगह तो टी हमने माना ही है कि नहीं, और बाकी इतना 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 इसकी जगह क्या लिखा है, देखो ये मैच कर रहा है ना इसके बराबर में क्या लिखा है वन अपान थ्री, तो वन अपान थ्री आगे कर दिया और यहाँ हो गया डी टी। अब इसका चूंकि पावर वन है तो इसका चलो integration किया जाए टी की पावर वन का, तो टी की पावर क्या आएगा वन अपान थ्री तो है ही है आगे, टी की पावर वन का करेंगे तो टी की पावर वन प्लस वन एक जुड़ जाता है ना पावर में, और जो पावर आता है वही पावर नीचे भी लिख देते हैं प्लस सी। तो इस प्रकार से देखिए बच्चा यहाँ पर क्या आ जाएगा वन वन टू और थ्री यहाँ पर, तो वन अपान कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, और टी की पावर कितना हो गया, टी की पावर टू हो गया। तो यहाँ लिख दीजिए इसको, तो यहाँ टी की पावर टू प्लस सी। अब टी की वैल्यू यहाँ पर स्टूडेंट आपको रख देना है, तो टी का मान क्या था, ये था, तो यहाँ पर लिखा जाएगा टी इनवर्स वो तो टेन इनवर्स एक्स की पावर थ्री का whole square plus c. तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो देखिए इस प्रकार के प्रश्न बोर्ड में पूछे जा रहे हैं। उम्मीद कर रहा हूं कि आप अगर थोड़ा सा भी मेहनत कर लोगे तो क्रैक कर सकते हो बहुत अच्छे नंबरों से। ठीक है, कुछ भी नहीं करना है। देखिए बहुत ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं। जैसे भी आपको कोई प्रश्न हो आपके पास है वो आपको नहीं आता है तो ठीक है, तो आप क्या करोगे कि उस क्वेश्चन को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि सर ये क्वेश्चन है, या आप बुक का नाम लिख दीजिए, ये क्वेश्चन बुक का है। ठीक है, तब भी मैं आपको बता दूंगा, उस पर वीडियो बना दूंगा। ठीक है, तो अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ चैनल को like कर दें, Subscribe कर दें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबा दें। Thank you.